नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का अपने YouTube channel spy tutorial में स्वागत करता हूं। उम्मीद करता हूं आप लोगों की तैयारी बहुत ही अच्छी चल रही होगी। अभी तक हमने जितना कुछ भी देखा या सीखा वो सब समझ में आ गया होगा। जैसा कि पिछले सेशन में हम लोगों ने electric potential स्फीयर पे कैसे निकालते हैं उसके बारे में डिस्कस कर लिया था। आज के सेशन में अगर हमारे कंसेंट्रिक सेल रहे तो उस पे electric potential कैसे निकालते हैं उसके बारे में डिस्कस करेंगे। देखो स्टूडेंट लोग को ना ये टॉपिक नहीं समझ में आता, आप शांति से देखिएगा, मैं कुछ अप्रोच बताऊंगा, उसी को फॉलो करिएगा, चाहे आपका NEET हो, चाहे JEE हो, चाहे आपका कोई भी बोर्ड हो, स्टेट हो या सीबीएसई बोर्ड हो या आईसीएसई, आपका एक भी क्वेश्चन नहीं रुकेगा। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए हुए सेशन स्टार्ट करते हैं और समझते हैं। देखो जैसा कि टॉपिक है electric potential in concentric cell. Concentric का मतलब क्या है कि जितने भी हमारे सेल्स रहेंगे दो, तीन, चार, सबका सेंटर एक ही रहने वाला है। इसके पहले हम लोगों ने स्फीयर पे जो हॉलो स्फीयर होता था उसके दो पार्ट, कंडक्टिंग, नॉन कंडक्टिंग, इसके बाद जो सॉलिड स्फीयर था उसमें कंडक्टिंग, इन तीनों का एक ही फार्मूले आते थे। उसको मैं आपको एक बार रिवाइज करा देता हूं। और इन तीनों को हम एक ही बार में क्यों करते थे? क्योंकि जो यहाँ पे चार्ज होता था वो हमारा कहाँ पे होता था? Charge resides on the surface, इस पे चार्ज हमारा सरफेस पे चला जाता था, इसलिए हम इसको लगाते थे। मान लेते हैं हमारा एक स्फीयर है, हमने पिछले सेशन में पूरा डिराइव किया हुआ है, इस सेल में इसी का कॉन्सेप्ट यूज होने वाला है, इसलिए यहाँ पे जो स्टूडेंट ने वहां नहीं देखा था डायरेक्ट यहाँ फार्मूला मैं फिर से लिख दे रहा हूँ। और अगर आपको डिटेल में देखना है कैसे चेंजेस होता है, क्या क्या हमने किया था, तो वो सेशन को जाके देख लीजिए, क्योंकि आज का सेशन पूरा उसी पे बेस्ड रहने वाला है। अगर हमारा एक स्फीयर होता था, उसका रेडियस are होता था, तो हमें electric फील्ड या electric potential जो भी बात करे तो हम यहाँ पे electric potential के बारे में बात करने वाले हैं। तो electric potential हमारा दो जगह पे आता था, एक तो इस गोले के बाहर कहीं, और ये जो आर दूरी लेते थे ये कहाँ से लेते थे, इसके सेंटर से। ये जो आर दूरी पे पी है, यहाँ पे अपना potential कितना आता था, we outside, याद है कि भूल गए? जो हमारा we outside आता था ये हमारा निकल के आता था। अगर इस पे चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन क्यू है यूनिफॉर्मली तो ये आता था के क्यू बाई are. ये कहाँ का आता था, आउटसाइड का। और अगर हमें कहीं इनसाइड मतलब इसके अंदर किसी भी पॉइंट पे निकालते थे तो भी इनसाइड हमारा क्या आता था, यहाँ लिख देते हैं ये सब हमने पिछले में पूरा ग्राफ बना के कैसे क्या हो रहा है सब कुछ देखे थे। के क्यू बाई आर, देखो ये आर जो है ये रेडियस है इसका, कैपिटल आर है, हर जगह पे कांस्टेंट रहने वाला है, जो सरफेस पे यहाँ पे है वही potential इसके पूरे अंदर रहेगा। तो यहाँ पे देखो जो इन साइड रह रहा है ये हमारा क्या है, कांस्टेंट है। इन्हीं इसी को पकड़ के चलना, इसी को हम वहाँ पे यूज करेंगे। और यहाँ पे देखो भी इनवर्सली प्रोपोर्शनल हमारा वन बाई आर है। अगर हम आर की वैल्यू यहाँ पे चेंज करते जाएंगे हमारा potential चेंज होगा, तो हमारा क्या है, वेरिएबल। इस चीज को आप याद रखना। आउटसाइड की अगर हम बात करेंगे जिस डिस्टेंस पे पूछेगा उसको रखेंगे, और अगर इनसाइड की बात करेंगे तो हमारा वो रेडियस कांस्टेंट वाला रहेगा। समझ में आया कि नहीं? I hope आपको ये समझ में आ गया होगा। अब चलो इसी पे क्वेश्चन लेके समझते हैं अच्छे से, जैसे एग्जाम में आते हैं उन सबको लेके समझते हैं। तो चलो पहला क्वेश्चन लेते हैं एग्जाम्पल के फॉर्म में। देखो ये सब कॉन्सेप्ट है, इसी अप्रोच को चलिएगा पकड़ के। हम मान लेते हैं हमारे पास तीन स्फीयर हैं और एक क्या है, कंसेंट्रिक। कंसेंट्रिक मतलब सबका सेंटर एक ही रहने वाला है। दिख रहा है ना, मैं अलग अलग कलर से बना दे रहा हूँ। हमारा ये है तीन स्फीयर, बाहर वाले का रेडियस ले लेते हैं कितना, फोर are, और इस पे हमारा चार्ज कितना है, इस पे चार्ज है फोर क्यू। इसी तरह अंदर वाले का, अंदर वाले का रेडियस ले लें, ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन में सही रहेगा तो इसका रेडियस ले लेते हैं टू are, और इस पे चार्ज कितना ले लूँ, इस पे चार्ज ले लेता हूँ टू क्यू। इसी तरह अंदर वाले का इसका रेडियस ले लेते हैं कितना, आर, और यहाँ पे चार्ज ले लेते हैं क्यू। ये चार्ज कहाँ है, इसके सरफेस पे। देखो हालो का तो आपको समझ में आता है, कंडक्टिंग में इसके सरफेस पे चले जाते हैं क्योंकि ये कंडक्टर्स है। समझ में आया कि नहीं? I hope आपको ये सारी चीजें समझ में आ गई होंगी। आपसे पूछ रहा है, देखो वीडियो को पॉज करिए और ट्राई कीजिए। इस टाइप का मैंने पिछले सेशन में भी आपको डिस्कस किया था। आपसे बोल रहा है फाइंड potential ऑन सरफेस, इसको मैं नाम दे दूं, इसको नाम दे देता हूं ए, इसको नाम दे देता हूं बी, इसको नाम दे देता हूं सी, इस सरफेस का। ठीक, आपसे पूछ रहा है फाइंड potential ऑन, किसी का भी ले लेते हैं, सबका कॉन्सेप्ट तो एक ही है, सरफेस बी एंड सी। चलो वीडियो को पॉज करिए और शुरू हो जाइए। I hope आपने ट्राई कर लिया होगा। अगर आपसे सॉल्व हो गया तो बहुत ही अच्छी बात, नहीं हुआ तो मैं कर रहा हूं। और देखिए कि कहाँ पे आपसे मिस्टेक्स हुई, आखिर क्वेश्चन हो क्यों नहीं रहे हैं। कॉन्सेप्ट तो वही है जो मैंने सिखाया है, तो उस मिस्टेक्स को आइडेंटिफाई करिए और उसको सुधारिए, नहीं तो एग्जाम में भी आप नहीं कर पाओगे। तो पहले हम लेते हैं बी पे, बी के सरफेस पे। ठीक, तो यहाँ पे जो हम potential बी पे लिखेंगे, ये किसके लिख रहे हैं, इसके सरफेस पे, बी वाले पे, इस पे यहाँ पे कहीं देखो ये जो मैं ब्लू कर रहा हूँ। अब आप मुझे बताओ यहाँ पे potential कौन कौन जनरेट करेगा? तीन स्फीयर हैं, तीनों जनरेट करेंगे, करेंगे कि नहीं? तो सीधा पहले तीनों का लिख लेने का, भी बी, plus V B plus V B तीनों जनरेट कर रहे हैं। अब एक वी बी किसके कारण आएगा? जो स्पेयर ए है हमारा, हॉलो स्पेयर ए है, इसके कारण आएगा कि नहीं? यहाँ पे लिख लेने का। ऐसे देखो पहला क्वेश्चन है तो मैं पूरा आपको समझा रहा हूँ, इसके बाद डायरेक्ट हम लिखेंगे। एक तो ए के कारण आएगा, एक बी के कारण आएगा, है कि नहीं, ड्यू टू बी, और एक आएगा ड्यू टू सी। यहाँ तक डाउट हुआ। अब इस पे फिर आपको क्या करना है, इस पे पॉइंट आइडेंटिफाई कर लेना है। ए के कारण ड्यू टू ए, बी हमारा कहाँ पे है, देखो ए का तो बाउंड्री यहीं तक है और बी इसके बाहर है, तो ये हमारा क्या है, इसका आउटसाइड है। बस जैसे ही आउटसाइड लगा, हमें तो फार्मूला पता है। और बी, बी पे क्या है, बी पे तो खुद सरफेस पे है, है कि नहीं, सॉरी यहाँ पे हमारा क्या है, जो ड्यू टू ए है, ए से बी क्या है, आउटसाइड है, और बी खुद पे क्या है, सरफेस पे है। अब जो हमारा सी के कारण आ रहा है, देखो सी के कहाँ पे है, अंदर, तो सी के लिए बी हमारा क्या बनेगा, सी के लिए हमारा बी बनेगा इनसाइड। बोलो पहले ये तीनों पॉइंट अगर आप समझ गए तो अब कुछ नहीं रखा, तुरंत क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। ये तीनों समझ में आ गया। सबसे पहले देखने का हमारा वो पॉइंट कहाँ पे है, जहाँ पे हमसे पूछा जा रहा है, उसके अंदर कौन है, उसके बाहर कौन है, उस हिसाब से हम अपने फार्मूले को अरेंज करेंगे। तो चलो लिखते हैं, वी बी हमारा सरफेस पर कितना होगा इसके, ड्यू टू ए, ए के कारण बी कहाँ पे है, इसके आउटसाइड, और इसके आउटसाइड का फार्मूला क्या होता है, ये किसके कारण आ रहा है, बी के, बी पे ए के कारण, तो ए पे चार्ज कितना है क्यू, और डिस्टेंस आर, आर हमारा यहाँ सेंटर से बी तक दूरी, क्योंकि ये आउटसाइडर है तो इसका रेडियस कितना है two R plus B, B खुद सरफेस पे है, के बी पे कितना चार्ज है, बी पे चार्ज है two Q divided by radius है टू आर प्लस, अब देखो सी के लिए, सी के लिए बी क्या है, इनसाइड, तो जो सी के सरफेस पे रहेगा potential वो इन दोनों को भूल जाओ तो अंदर भी वही कांस्टेंट रहने वाला है कि नहीं। अगर कोई potential उसके अंदर जो भी आएगा वो तो कांस्टेंट रहेगा जितना सरफेस पे है, तो इसके लिए हमारा क्या आएगा, K four Q divided by four R. बोलो समझ में आया कि नहीं? जो मैंने यहाँ पे किया था ना उसी को यहाँ पे यूज किया हूँ। आप देखो ना यार, सी के लिए अगर हमारा मानो पॉइंट यहाँ सरफेस पे होता कितना potential आता, आप बोलो सब भूल जाओ। यहाँ से डिस्टेंस है फोर आर, चार्ज है K four Q by four R, तो जो सरफेस पे रहेगा वही तो इस स्फीयर के पूरे अंदर रहेगा कि नहीं, उसी को तो मैंने यहाँ पे लिखा है। तो चलो इसको सॉल्व कर लेते हैं। समझ में आ रहा है कि नहीं? देखो एक दो अच्छे से आप समझ जाइए, सारी चीजें होने लगी। के बाई आर सब में कॉमन है, उसको कॉमन ले लेते हैं। इधर बचा क्यू बाई टू है कि नहीं, यहाँ टू से टू कैंसिल हो गया, फोर से फोर कैंसिल हो गया, ए बचा क्यू, इधर भी बचा क्यू। जब हम एलसीएम लेंगे two plus two, two two four plus one five, five by two K Q divided by R. बोलो समझ में आया कि नहीं? कितना इजी हमने निकाल लिया कि बी के सरफेस पे इन तीनों चार्ज के कारण कितना potential डेवलप होगा। क्या करना है, जहां पे पूछे उसको देखना है, कौन उसके अंदर है कौन उसके बाहर है, इनसाइड और आउटसाइड। फिर अपना वो फार्मूला लगा देना है, आंसर निकल के आ जाएगा। अब चलो सी पे पूछा था, सी पे अब आप कर लोगे कि नहीं? अरे यार वही अप्रोच करना है। अब सी पे आपको देखना है, ठीक, सी के सरफेस पे। अब देखो अगर जब हम सी हमारा ये बाहर वाला है, यहाँ पे हम कहीं भी जन डेवलप करेंगे सी पे, तो हमारा क्या होगा यहाँ पे आप बोलो। इसके लिए तो हमारा ए भी इनसाइड है, बी भी इनसाइड है, है कि नहीं? तो जो ये लोग चार्ज प्रोड्यूस करेंगे वो डिस्टेंस कहाँ तक आएगा, यहाँ से यहाँ तक, क्योंकि इसका इनसाइड है। समझ में आया कि नहीं? चलो मैं फिर से लिख देता हूँ, नहीं तो हमें देखो तीनों जनरेट करेंगे तो पहले तीनों लिख लेने का, V C plus V C. कौन कौन जनरेट कर रहा है? ड्यू टू ए, ए के कारण ये क्या है, ड्यू टू बी। अब इसके बाद पॉइंट आप डिसाइड कर लेना कि हमारा पॉइंट कहाँ पे है इसके लिए ड्यू टू सी। अब बताओ ए के लिए सी कहाँ पे है? ए के लिए सी तो आउटसाइडर है, है कि नहीं? ए इसके लिए आउटसाइड हो गया। और बी के लिए सी कहाँ है? बी के लिए सी फिर से आउटसाइड है। देखो ना, बी तो यहीं पे खत्म हो जा रहा है, लेकिन सी पे पूछा है तो इसके लिए क्या है, आउटसाइड। और सी खुद पे क्या है, सी खुद पे सरफेस पे है। बोलो यहाँ तक क्लियरिटी आई कि नहीं? कुछ नहीं करना है, ये जैसे अब हमको पता चला सीधा फार्मूला लगा देना है। भी सी हमको सरफेस पे पूछ रहा है, ए पे चार्ज कितना है, के क्यू, और उसके आउटसाइड, आउटसाइड कितने दूरी पर पूछ रहा है, ए से, यहाँ से लेके इसके सेंटर से डिस्टेंस मेजर करते थे, याद है ना, आर इसके सेंटर से होता था। यहाँ पे देखो आउटसाइड के लिए, तो जो हमारा आर आएगा वो कितना हो जाएगा, फोर are. इसी तरह बी के लिए के चार्ज कितना है, बी पे टू क्यू, और डिस्टेंस कितना है इसके लिए आउटसाइडर ए भी आएगा हमारा फोर are. समझ में आया कि नहीं? इसी तरह सी के लिए वो तो खुद सरफेस पे है, K four Q divided by four R. देखो सब में डिनोमिनेटर हमारा कॉमन है, तो हमारा ऊपर के टर्म क्या हो जाएंगे, ऐड हो जाएंगे, four plus two six plus one, तो ये हमारा निकल के आएगा seven by four into K Q by R. तो कितना इजीली हमने निकाल लिया। अब आपसे कुछ भी पूछे किसी भी पॉइंट पे निकाल लोगे कि नहीं? कंसेंट्रिक देके यही अप्रोच रखना, कॉन्सेप्ट यही रखना। आप जाना पीवाईक्यू में जितने भी क्वेश्चन आए हैं आपके बोर्ड में, सारा क्वेश्चन आप सॉल्व कर दोगे, एक भी ऐसा क्वेश्चन नहीं होगा जिसको आप ना कर पाओ।
यहाँ तक कुछ भी डाउट? वीडियो को पॉज करके आप खुद से देखना। ए के सरफेस पे आपके लिए होमवर्क है, ए के सरफेस पे निकाल के आप मुझे कमेंट करना कि उस पे कितना potential आया है। अब चलो अगला टॉपिक लेते हैं। अब ना क्या करते हैं, इसी स्फीयर में कभी-कभी earthing कर देता है, तो मैंने अभी तक earthing इसलिए नहीं डिस्कस किया हूं क्योंकि अभी earthing में हमारा charge motion में आ जाता है। अभी जस्ट उसका ओवरव्यू लेंगे, जब हम नेक्स्ट चैप्टर शुरू करेंगे ना करंट, तो वहां earthing का एकदम डिटेल में अपना डिस्कस होगा। तो अभी जस्ट एक मैं आपको ओवरव्यू दे रहा हूं, उसको समझिए। क्या ले रहे हैं, अगर हमारा कोई earthing रहे, earthing का मतलब क्या होता था हर किसी ने देखा होगा। क्या करते थे earthing में, जो हमारा कंडक्टर है, कंडक्टर को देखो earthing में क्या करते थे हम, उसको कंडक्टर को जमीन से कनेक्ट कर देते हैं, करते हैं कि नहीं? यहाँ पे वही मैं लिख दे रहा हूँ कनेक्ट। फिर इसको डायग्राम से समझते हैं, पॉजिटिव और निगेटिव दोनों करके, कनेक्ट एनी कंडक्टर। और हम क्यों करते हैं बताओ, earthing हम क्यों देते हैं, connect any conductor to earth. हम इसलिए जमीन से कनेक्ट करते हैं कि क्योंकि हमारा जो अर्थ है उसका potential जीरो होता है। अगर अर्थ का potential जीरो है, उस पर कितना भी चार्ज दो तो हमारा potential में कुछ भी चेंजेस नहीं आएगा। तो जब भी हैवी शॉक या ये सब होते हैं तो सारा चार्ज हमारा वहां पे चले जाता है। और इसीलिए आप बिल्डिंगों में देखो, वहां पे भी जब बनते हैं एक earthing देते हैं, जैसे आकाशीय बिजली गिरे तो सारा करंट धरती पे चला जाए, उस पर कोई भी इफेक्ट ना आए। ये सब टेंशन मत लीजिए, अभी अगला चैप्टर आएगा ना, सारी चीजें डिटेल में डिस्कस होंगी। तो अगर हम किसी भी कंडक्टर को अर्थ से कनेक्ट करेंगे तो उसका जो potential है कंडक्टर का वो क्या हो जाएगा, कंडक्टर का सारा चार्ज हमारा चला जाएगा अर्थ में और इसका potential हो जाएगा जीरो। ये क्यों होता है अब बताओ, चार्ज फ्लो क्यों करता है? चार्ज हमारा पोटेंशियल डिफरेंस के कारण फ्लो करता है, इसको याद रखना, आगे हम डिस्कस करेंगे। अगर हमारा कंडक्टर का तो potential जीरो हुआ, लेकिन हम चार्ज के बारे में कुछ भी कमेंट नहीं कर सकते। तो चलो यहाँ पे मैं आपको बना के दिखा रहा हूँ, दोनों केस लेंगे। ये मान लेता हूँ मेरा एक कंडक्टर है, इस पे पॉजिटिव चार्ज है, ठीक, कोई बात नहीं, पॉजिटिव चार्ज दे देते हैं। अब हमने क्या किया कि इसको जमीन से कनेक्ट कर दिए हैं, दो दो कंडक्टर देके एक साथ डिस्कस करते हैं। एक और कंडक्टर है जिस पे निगेटिव चार्ज है। आप मुझे बताओ, जब इसको हम ग्राउंड से कनेक्ट करेंगे, ग्राउंड से चार्ज किस पे आएगा और ग्राउंड में चार्ज किससे जाएगा? आपके लिए एक क्वेश्चन है, सोचो और बोलो। इसको मैंने क्या किया, ये होता है अपना अर्थ का सिंबल, राइट। यहाँ पे मैंने इसको अर्थ से कनेक्ट कर दिया है।
अब आप मुझे बताओ, जब इसको मैं अर्थ से कनेक्ट करूँगा, चार्ज किधर से किधर जाएगा? पॉजिटिव वाले में चार्ज हमेशा पॉजिटिव से निगेटिव की तरफ जाता है। यहाँ पे अर्थ हमारा निगेटिव का रोल प्ले करेगी, यही तो इसकी खासियत है। और यहाँ निगेटिव होगा तो अर्थ यहाँ पॉजिटिव का रोल प्ले करेगी, इसलिए इसको हम सारी चीजों को अर्थ वहाँ पे करते हैं। तो यहाँ पे जो हमारा करंट रहेगा वो हमारा इस डायरेक्शन में आएगा। करंट, करंट को आई से लिखते हैं, है कि नहीं? जो हमारा करंट है इधर आएगा। और हमारे इलेक्ट्रॉन जो होते हैं वो किधर मूव करते हैं? हमारे इलेक्ट्रॉन जो होते हैं वो करंट फ्लो के अपोजिट में मूव करते हैं। ये सब हम अगले चैप्टर में डिटेल में डिस्कस करेंगे कि इलेक्ट्रॉन हमेशा करंट के अपोजिट डायरेक्शन में ही जाता है। अब ये निगेटिव चार्ज है तो यहाँ से जमीन से करंट हमारी आएगी, यहाँ से करंट यहाँ पे आएगी। जब ये करंट इधर आ रही है तो इलेक्ट्रॉन फ्लो किधर जाएँगे? इसके अपोजिट जाएँगे। तो देखो ये भले हमारा जीरो हो रहा है लेकिन चार्जिंग का कुछ भी नहीं कर सकते। तो जो हमारा चार्जिंग है यहाँ पे मैं लिख देता हूँ भी potential भले जीरो हो earthing में, charging needs not to be zero. ऐसा नहीं है कि चार्जिंग भी हमारी जीरो होगी, needs not to be zero. बोलो ये समझ में आया कि नहीं? I hope आपको समझ में आ गया होगा। जहाँ भी जो भी कंडक्टर को earthing दिया जाए उसका potential सिंपली आपको क्या ले लेना है, सिंपली उसका potential आपको जीरो ले लेना है, सारा आपका कैलकुलेशन हो जाएगा। इस पे क्वेश्चन ले जो हमने अभी लिया था उसी को लेंगे क्वेश्चन, इसी क्वेश्चन को लेते हैं, किसी भी एक सरफेस को earthing करेंगे। चलो इसको फिर से लेते हैं, एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं। देखो यही अप्रोच लगाना एग्जाम में आए, सबसे इजी और सबसे सिंपल अप्रोच है, आपका क्वेश्चन हो जाएगा। हम मान लेते हैं हमारा एक स्फीयर है ए, जिसकी रेडियस हमने क्या माना था आर, और इस पे हमने कितना चार्ज दिया था, इस पे चार्ज दिया था क्यू। ए स्फीयर है ए, फिर एक और स्फीयर ले लेते हैं इसके बाहर, इसको नाम दे देते हैं बी। देखो ये स्फीयर है, <laughs> डायग्राम पे मत जाना। इसका रेडियस कितना हमने वहाँ लिया था टू आर, ठीक है टू आर ले लेते हैं। एक और स्फीयर ले लेते हैं सबके बाहर, और ये सारे कैसे हैं, कंसेंट्रिक हैं, सबका सेंटर एक ही है। इसका रेडियस ले लेते हैं फोर आर, और इस पे हम चार्ज कितना ले लें, चार्ज ले लेते हैं, कुछ भी ले लेते हैं, हमारे ऊपर है। तो चलो इस पे मैं चार्ज ले लेता हूँ टू क्यू, ठीक, वहाँ हमने शायद फोर क्यू लिया था, तो चलो टू क्यू ले लेता हूँ और इसको बोल देते हैं सी। अब आपको क्या बोल रहा है कि जो हमारा बी सरफेस है, ए बी, बी को हम क्या कर दे रहे हैं, बी को हम earthing कर दे रहे हैं, अर्थ।
याद रखना, earthing कर दिए तो इन भाई साहब का potential क्या आ जाएगा, जीरो। ये बोल रहा है कि जब हमने बी को earthing दिया तो हमें क्या इसके सेल पे करंट आएगा, यही आपसे पूछा जा रहा है। वीडियो को पॉज करिए और सॉल्व करने की ट्राई कीजिए। कॉन्सेप्ट आपने सीख लिया है। आफ्टर earthing सेल बी, देखो यार अगर सॉल्व नहीं करोगे ना आपसे क्वेश्चन नहीं बनेंगे एग्जाम में, इसलिए अभी से अप्रोच करिए। After earthing cell B, find charge on cell B, आपको charge cell, find charge on cell B. जब हमने earthing कर दिया तो बी पे हमारा कितना चार्ज आएगा वही हमसे पूछ रहा है। जैसे ही अर्थ करोगे potential तो जीरो हो जाएगा, ये तो आपको पता है। चलो वीडियो को पॉज करो, जो कॉन्सेप्ट सिखाया उसी को लगाइए, क्वेश्चन अपने आप बन जाएगा। I hope आपने ट्राई कर लिया होगा। अगर आपसे सॉल्व हुआ तो बहुत ही अच्छी बात, नहीं हुआ तो मैं कर रहा हूँ। और देखिए कि कहाँ पे आपसे मिस्टेक्स हुई है। तो देखो यार, अगर किसी भी सरफेस को earthing करोगे कंडक्टर को तो क्या होगा, वो उसका पोटेंशियल डिफरेंस जीरो होगा। इसी को हम पकड़ के चलेंगे। तो हम यहाँ पे लिख देते हैं, जब हमने earthing किया, आफ्टर earthing, earthing के बाद बी का potential क्या होगा आप बताओ। earthing जैसे ही हमने किया, बी का potential तो हमारा निकल के आएगा जीरो, आएगा कि नहीं? बिल्कुल सही। अब हम मान लेते हैं, मान लें कुछ, चलो कुछ मान लेते हैं कि इस पे चार्ज जो है रेट बी पे, अब देखो बी पे कुछ तो चार्ज आया है, वही हमसे पूछ रहा है। मान लेते हैं जो हमारा बी पे चार्ज आया है, let charge, let charge Q dash at B surface, जो हमारा बी है उसके सरफेस पे हमारा चार्ज कितना आ गया है, क्यू डैश। कब? earthing करने के बाद। तो हमसे अगर क्यू डैश की हम किसी तरह वैल्यू निकाल लें तो वही हमसे पूछ रहा है, हमारा काम हो जाएगा। अब इसको हम अप्रोच कैसे करें, तो हमारे दिमाग में आया, हमें तो potential का फार्मूला पता है, किसी भी सरफेस पे या अंदर बाहर कहीं भी पूछे हम तो निकाल सकते हैं। तो यहाँ पे मैं उसी का यूज करूंगा। और हमें बी पे जीरो हो रहा है उसका potential पता है, तो हम किसका निकालेंगे, बी का potential ऑफ बी के सरफेस हम निकाल के देखते हैं। तो इस पे हमारे तीनों गोला प्रोड्यूस करेगा, V B, V B, V B. याद है ना अभी जो हमने ये सब डिस्कस किया था, किसके किसके कारण आएगा, ड्यू टू ए। ऐसे ही आपको भी अप्रोच करना है, देखना क्वेश्चन एकदम आराम से बनेगा। तो फिजिक्स और मैथ यार सबसे इजी होते हैं, छोटे मोटे कॉन्सेप्ट होते हैं, इनको देख लेने का और अपने आप क्वेश्चन होने लगते हैं। अब डिसाइड करो, ए के कारण बी कहाँ पे है, ए के कारण बी क्या है, आउटसाइडर है। बोल रहा है भाई तुम तो <laughs> हम तो तुम्हारे लिए आउटसाइड हैं, और बी खुद के लिए कहाँ पे है, खुद के लिए सरफेस पे है। और बी सी के लिए कहाँ पे है, देखो बी सी के अंदर है, तो ये है इनसाइड पार्ट। अब जैसे ही ये सारा चीजें क्लियर हुआ, अब आप फार्मूला लगा सकते हो कि नहीं, बिल्कुल आराम से। अब बी का potential क्या है, जीरो, जीरो इक्वल टू हम ए के कारण potential लिखेंगे। यहाँ पे हमारा कितना आएगा, के क्यू, रेडियस हमारी कितनी हो जाएगी, ए के आउटसाइड हम कहाँ पे पूछ रहे हैं, टू आर डिस्टेंस पे, तो K Q by two R plus B पे, बी पे हमारा कितना होगा, चार्ज हमने कितना माना है बी के सरफेस पे, बी के सरफेस पे हमने क्यू डैक्स माना है, यही तो हमसे पूछ रहा है, और इसका रेडियस हो जाएगा टू आर प्लस, अब सी के लिए बी क्या है, इनसाइड, तो जो सी के सरफेस पे होगा वही इसके अंदर पूरा होगा स्फीयर में। आप दोनों को भूल जाओ, अगर सी को हम पकड़ेंगे तो सी पे हमारा कितना आएगा, के चार्ज कितना है, टू क्यू, यही है ना, टू क्यू, रेडियस कितना है, फोर आर, यही पूरा चार्ज इसके अंदर आएगा। इसी को अरेंज करके क्यू डैक्स निकालना है, बोलो कुछ था, और इसी को आप जाओगे ना पता नहीं क्या कितना लंबा करते हैं, समझ में नहीं आता। तो यहाँ से हम के बाई आर कॉमन ले लेते हैं, अंदर हमारा क्या बचेगा, Q by two plus Q dash by two plus इधर हमारा क्या बचेगा, क्यू बाई टू, है कि नहीं। यहाँ से देखो हम टू को भी कॉमन ले लेंगे तो हमारा ये K by R, K by two R, ये सब हमारा क्या हो जाएगा, हम टू को भी यहाँ से बाहर निकाल लेते हैं, के बाई टू आर, ये सब हमारा क्या हो जाएगा, देखो यार यहाँ पे टू से डिवाइड हो जाएगा ना, सबका डिनोमिनेटर बराबर है, ये सारा टर्म जीरो हो जाएगा, तो हमारा two Q plus Q dash equal to हमारा क्या निकल के आएगा, जीरो। यहाँ से जब हम क्यू डैक्स की वैल्यू निकालेंगे, ये हमारा निकल के आएगा माइनस टू क्यू, मतलब हमारा बी पे कौन सा चार्ज आया है, बी पे हमारा निगेटिव चार्ज आया है। ये अभी हम आगे आपको दिखाएंगे, अगर potential जीरो हो रहा है, याद है ना पिछले के पिछले सेशन में कि हमारा एक पॉजिटिव एक निगेटिव चार्ज आते थे तभी potential जीरो होता था। तो यहाँ पर अगर ये सब पॉजिटिव है तो कुछ ना कुछ आएगा जो इन चार्ज को बैलेंस करेगा, जिसके कारण हमारा potential बी पे जीरो होगा। बिल्कुल सही है, ये आंसर आ गया। बोलो ये क्वेश्चन समझ में आया कि नहीं? I hope आपको ये समझ में आ गया होगा। अगर कहीं भी कुछ भी डाउट है वीडियो को पॉज करिए, एक बार फिर से देखिए, सारा डाउट क्लियर हो जाएगा। अब इसी पे एक टाइप का और क्वेश्चन पूछा जाता है, अगर इस टाइप का कोई भी सरफेस अर्थ करेगा, चाहे ए करे चाहे सी करे या पांच गोला छह गोला कुछ भी बनाए, किसी भी सरफेस पे चार्ज पूछे तो आप बता दोगे कि नहीं? एकदम आसानी से बता दोगे। अब इसके बाद जो अगला क्वेश्चन आता है कि चलो आपने तो चार्ज बता दिया, अब हमको बताओ कि जब यहाँ से चार्ज गए इस सरफेस पे कितना आया, अंदर कितना चार्ज रहा, तो अब हमको उसको बताना है। तो उन सबको हम कैसे करेंगे उसके बारे में डिस्कस करते हैं। बोलो समझ में आया कि नहीं? इस टाइप के क्वेश्चन कर दोगे? बिल्कुल इस टाइप के आप कर दोगे। तो अगला कॉन्सेप्ट हम एक क्वेश्चन के थ्रू समझते हैं। मान लेते हैं हमारे पास दो कंसेंट्रिक स्फीयर है। समझ में आ रहा है कि नहीं टॉपिक? एकदम आसान है, इतना आसानी से मैं इसीलिए एकदम धीरे धीरे स्पीड स्लो करके रखा हूं ताकि कुछ भी आपको डाउट ना हो। इसका रेडियस है आर और इस पे हम चार्ज रख देते हैं, कुछ भी रख दो आपके ऊपर है, चलो टू क्यू रख देते हैं। फिर ए है हमारा स्फीयर ए, एक मिनट पेन फंस गई, ए है ए और इधर है हमारा बी, इसका रेडियस हम कितना दे दें, रेडियस दे देते हैं टू आर और इस पे चार्ज कितना दे दें, सेवन क्यू चलो दे देते हैं। और यहाँ पे है हमारा बी। अब हमारा क्या बोल रहा है कि यहाँ से इन दोनों कंडक्टर को देखो, यहाँ से हम इन दोनों कंडक्टर को जब ऐड करेंगे, मतलब ये सर्किट अभी ओपन है, इस सर्किट को जब हम ज्वाइंट कर देंगे जो यहाँ पे खुली हुई है, तो हमारा बोल रहा है कि ए के सरफेस पे क्या चार्ज होगा। ये शायद बी की तरह आपको दिख रहा है, तो इसको मैं फिर से बना दे रहा हूं। ये है हमारा ए। जब हम इस सर्किट को कनेक्ट करेंगे तो हमारा ए पे कितना चार्ज रहेगा और बी पे कितना चार्ज होगा। आपको पता है जैसे ये सर्किट कनेक्ट करोगे, एक कंडक्टर है, पोटेंशियल डिफरेंस के कारण चार्ज फ्लो होने लगेगा, तो आपको वही बताना है कि कनेक्ट होने के बाद ए के सरफेस पे कितना रहा और बी के सरफेस पे कितना हुआ। वीडियो को पॉज करिए और ट्राई कीजिए, तब तक मैं यहाँ क्वेश्चन वर्ड के फॉर्मेट में लिखता हूँ। क्या है, टू सेल्स। देखो यार, अगर आप यहाँ तक वीडियो देखे हो ना, कॉन्सेप्ट सीख लियो तो ट्राई करना शुरू कीजिए, क्योंकि नहीं ट्राई करोगे ना एग्जाम में क्वेश्चन नहीं होंगे। मैं आपको बार बार बोल रहा हूँ, यहाँ आपको लगेगा सब हो रहा है, वो एक इल्यूजन्स होते हैं कि हमको आता तो था लेकिन हमसे एग्जाम में बना नहीं। वो क्यों नहीं बना? क्योंकि आपने क्वेश्चन प्रैक्टिस ही नहीं किया था। आपने देखा भर था कि इस टाइप से आएगा हो जाएगा। आप प्रैक्टिस कीजिए, देखिए एक भी क्वेश्चन नहीं रुकेगा। समझ में आया कि नहीं क्या करना है? फाइंड द फाइनल चार्ज। देखो मैं इसको करूंगा आराम से, क्योंकि ये कॉन्सेप्ट है, नया नया है, लेकिन मैं ट्राई करूंगा जो आपने सीखा है, भले गलत हो रहा है। देखो अगर कोई क्वेश्चन आप गलत कर रहे हो, इसके बाद गलत करके सही करोगे ना, आप लाइफ में कभी भी उस क्वेश्चन को दोबारा गलत नहीं करोगे। इसलिए मैं बोलता हूं कि हर क्वेश्चन को अटेंड करिए, गलत हो या सही हो यार, यहाँ कौन सा आपको <laughs> मार्क मिल रहा है, तो अटेंड करने की ट्राई किया करिए। चलो अब इसको हम सॉल्व करते हैं। इसको मैं फिर से यहाँ बना दूं, चलो यहाँ पे मैं इसको फिर से बना देता हूँ।
इसका रेडियस है आर, चार्ज है, इन पे हमने कितना चार्ज रखा हुआ है, टू क्यू, ठीक। ए है स्पेयर ए, और हमारा बाहर का स्पेयर ग्रीन कलर से बनाए हैं, तो लीजिए आपके लिए सुंदर सा प्यारा सा फिर से एक ग्रीन कलर एक कंसेंट्रिक है। तो इन भाई साहब का रेडियस हम कितना दे दें, टू are they देते हैं, और इन पे सरफेस है बी, यहाँ पे चार्ज है हमारा सेवन क्यू। अब यार आप मुझे बताओ, जैसे ही मैंने इस सर्किट को कनेक्ट करूंगा, अभी मैं क्या किया, इस सर्किट को कनेक्ट कर दिया। अब जैसे ही कनेक्ट करूंगा हमारा चार्ज फ्लो होना शुरू होगा कि नहीं, और हमारा चार्ज जो होता है वो हायर potential से लोअर potential की तरफ जाता है, या सिंपल सा चार्ज हमारा क्यों फ्लो करता है, चार्ज हमारा पोटेंशियल डिफरेंस के कारण फ्लो करता है, याद है ना आपके पास। देखो सबसे सिंपल एग्जांपल, फ्लूइड क्यों फ्लो करता है, potential डिफरेंस। आप दो सेम सरफेस लेना, ठीक है, बाल्टी, एक में पानी एकदम फुल भर देना, एक में आधी, और दोनों को एक पाइप से कनेक्ट कर देना। तो आप देखना जो बाल्टी ज्यादा भरे हो उसमें से कम बाल्टी की तरफ पानी जाने लगेगा। क्यों? क्योंकि उसकी potential ज्यादा है, वहां पे पोटेंशियल डिफरेंस क्रिएट हुआ, जिसके कारण हायर potential से लोअर potential की तरफ है हमारा जाने लगा। तो यहाँ भी वही सेम कहानी है। तो यहाँ पे मैं पहले लिख देता हूँ, जो हमारा चार्ज फ्लो होता है क्यों होता है, अच्छे से समझिए। इसके चार्ज यार अगला चैप्टर पूरा करंट का ही है, चार्ज वहां पे हमारा मूवमेंट ही करेगा। अभी तो चार्ज स्टेट में रहेगा, उस पर डिस्कस हो रहा है। Charge flow due to potential difference, जो हमारा potential डिफरेंस है उसके कारण हमारा चार्ज फ्लो कर रहा है। बोलो यहाँ तक कोई भी दिक्कत, कुछ भी प्रॉब्लम? अब यार अब मुझे बताओ, जब आपने दो बाल्टी हुआ, एक्सपेरिमेंट करना सब, या छोटे छोटे वो आते हैं ना डिब्बे टाइप के, दोनों में पानी एक में ज्यादा भरना एक में कम, और एक एकदम पतली सी सुई से छेद करके ज्वाइन कर देना एक छोटी सी पाइप से, तो आप देखना हायर वाले से लोअर में जाना शुरू हो जाएगा। और वो पानी जाके रुकेगा कब? जब दोनों का लेवल बराबर हो जाएगा, मतलब दोनों पे potential बराबर हो जाएगा। तो यहाँ भी वही है, जब इन दोनों को हमने कनेक्ट किया तो हमारा चार्ज जाना रुकेगा कब? जब हमारा ए और बी के potential बराबर हो जाएंगे, इक्विलिब्रियम तो तभी आएगी। तो यहाँ से मैं इसी कॉन्सेप्ट को बस लगाना है, जब हम कनेक्ट करेंगे, कनेक्ट करने के बाद हमारा दोनों सरफेस के potential बराबर होंगे, इसी कॉन्सेप्ट को पकड़ के आपको आगे चलना है, ठीक। इसलिए मैं यहाँ पे पूरी चीजों को क्वेश्चन के फॉर्म में आपको समझा रहा हूँ। अब जब यहाँ से हमने इसको कनेक्ट किया तो हम मान लेते हैं हमारा बी से क्या हो रहा है, बी पे हमारे चार्ज जा रहे हैं और ए से निकल रहे हैं, आप किसी पे भी मान सकते हैं। निगेटिव आए तो आप उसको पॉजिटिव रिवर्स आंसर कर देना, ठीक। तो मैं यहाँ पे मान रहा हूँ कि हमारा यहाँ से जो चार्ज निकल रहा है कितना निकला है, क्यू डैक्स। अब अगर यहाँ से क्यू डैक्स गया ए के सरफेस पे तो बी के सरफेस पे क्या पहुंचेगा, जो यहाँ से गया है वही इसके सरफेस पे पहुंचेगा कि नहीं, बोलो समझ में आया कि नहीं। कनेक्ट करने के बाद मैंने मान लिया कि ए के सरफेस से, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ लेट चार्ज क्यू डैक्स, हमने चार्ज को क्या मान लिया, जो जा रहा है Q dash flow from A to B. अगर हमारा निगेटिव आ जाएगा तो मतलब बाहर से बी से ए की तरफ आ रहा है, डायरेक्शन में कोई टेंशन नहीं लेने की, तो हमारे ऊपर है ए टू बी, ऐसा हमने मान लिया। कनेक्ट करने के बाद ए से बी की तरफ हमारा चार्ज गया है, बोलो कुछ भी डाउट। अब ये सब तो हो गया, अब हमको क्या लिखना है, potential लिखना है दोनों का। चलो एक बार हम potential ए के कारण लिखेंगे, एक बार potential बी के सरफेस पे। तो पहले हम किस पे लिखते हैं, ए के सरफेस पे। अब देखो जो यहाँ मैं ड्यू टू ड्यू टू ए सब कर रहा था, डायरेक्ट अब लिखूंगा, ठीक है। इतना सारा किया अब तो आपको आइडिया आ ही गया होगा। तो चलो हम ए पे potential डिफरेंस लिखते हैं। ए पे हमारा कितना है, के। ए पे तो एक इसका सरफेस है और ए बी के लिए ए क्या है, इनसाइड है। तो चलो लिखते हैं ए पे हमारा potential कितना आएगा, के। अभी चार्ज कितना है, two Q minus Q dash, charge तो यही है, डिवाइडेड बाय रेडियस, रेडियस कितना है इसकी आर। ये तो ए का सरफेस आया और बी के लिए ए क्या है, इनर पॉइंट, तो बी पे जो potential आएगा वो हमारा कितना आएगा, के। बी पे चार्ज सेवन क्यू, यही है ना, अब यहाँ पे प्लस हो गया है क्यू डैक्स डिवाइडेड बाय इसकी रेडियस जो उसके सरफेस पे रहेगी वही अंदर होगी। ये निकल के आया टू आर। बोलो यहाँ तक कुछ भी डाउट? अरे कुछ नहीं, ए के सरफेस पे हमने potential लिखा, अब बी के सरफेस पे लिखेंगे। बी पे क्या आएगा, एक तो बी खुद सरफेस पे है और ए के लिए बी क्या है, आउटसाइड है। तो चलो हम उसको लिखते हैं पहले बी के सरफेस पे। तो ये आएगा हमारा बी के सरफेस पे चार्ज कितना है, seven Q plus Q dash divided by two R. अब ए के लिए बी कहाँ पे है, आउटसाइड, तो ये आ जाएगा plus K into two Q minus Q dash divided by कितनी दूर पे है, टू आर पे, यही है ना। अब इसको हम अरेंज करते हैं, देखो K by R, K by R, K by R सब में कॉमन है, वो हमारा कैंसिल हो जाएगा। डायरेक्ट हम इसको लिखते हैं two Q minus Q dash plus seven Q plus Q dash divided by two, यही आएगा ना, इक्वल टू इधर भी बचेगा seven Q plus Q dash divided by two. यहाँ से जब हम और इसको अरेंज करेंगे इधर बचेगा two Q minus Q dash by two.
बोलो यहाँ तक अगर किसी को कुछ भी डाउट हो, ए टर्म ए टर्म हमारे बराबर है, चलो कैंसिल। तो यहाँ पे हम टू का क्रॉस प्रोडक्ट कराएँगे, तो जब टू का कराएँगे four Q minus two Q dash equal to इधर क्या बचेगा two Q minus Q dash. जब इसको हम और अरेंज करेंगे तो हमारा क्या निकल के आएगा, फोर क्यू में से टू क्यू गए, ये आएगा टू क्यू, यही आएगा ना, equal to minus two Q dash इधर जाएगा प्लस हो जाएगा two Q dash minus Q dash, तो ये बचेगा हमारा क्यू डैश। तो जो हमारा बी पे चार्ज आया है क्यू डैश, उसकी वैल्यू कितनी निकल के आई है, टू क्यू, मतलब बी पे जो गया है टू क्यू और ए से कितना गया है टू क्यू। तो जब इसको हमने कनेक्ट किया, इस पे टू क्यू था वो तो पूरा पूरा चला गया है, और बी पे सेवन क्यू पहले से था, टू क्यू और आ गया है तो उसका ऐड हो जाएगा। यही आपसे इस टाइप की क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं। अब यहाँ से आप क्या बोल सकते हो, when B connect two conductors potential become same. देखो करंट, देखो बिल्कुल सही, अगर ये पूरा चार्ज नहीं <laughs> जाता तो हम potential डिफरेंस हमारा सेम कैसे होता। जब हम इसको यहाँ से कनेक्ट करेंगे तो ए सरफेस और ए सरफेस का potential हमारा सेम होगा। इसलिए अगर इस टाइप का क्वेश्चन आपसे एग्जाम में पूछेगा, बस याद रखना कि जब हम कनेक्ट करेंगे हमारा potential क्या हो जाएगा, दोनों सरफेस का बराबर हो जाएगा। फार्मूला लगाना, अरेंज करना, आपको आंसर निकल के आ जाएगा। I hope आपको ये समझ में आ गया होगा। अब चलिए अगला टॉपिक लेते हैं, तो आपकी क्लियरिटी और अच्छे से समझ में आएगी। एक टॉपिक है उसके फॉर्म में, ये हमारे कोई भी कंडक्टिंग सेल हो उसके सेंटर पर हम एक चार्ज रखेंगे। कंडक्टिंग सेल्स हम लेते हैं और इसमें हम क्या डिस्कस करने वाले हैं, charge distribution on inner and outer surface. जब हम उसके अंदर चार्ज रखेंगे तो हमारे अंदर वाले सरफेस पे कितना आएगा और बाहर वाले सरफेस पे कितना आएगा, क्योंकि बाहर रहता था तो हमें कोई प्रॉब्लम नहीं होती थी। Charge distribution on inner and outer surface, इसी को समझते हैं अच्छे से समझिए, कुछ है नहीं यार, एकदम इजी है। इसके बाद लास्ट में हम सबका कंबाइंड करके क्वेश्चन करेंगे, ठीक। बोलो यहाँ तक किसी को कुछ भी प्रॉब्लम? तो चलो हम शुरू करते हैं डिस्कशन। मान लेते हैं कोई हमारा एक कंडक्टर है, ठीक, इसके सेंटर पर अभी हम सरफेस पे लेते थे, इसके सेंटर पर हमने एक चार्ज क्यू रखा। अब आप बताओ क्या होगा, अब electric फील्ड जीरो होगी कि नहीं? इसके अंदर electric फील्ड कहाँ पे जीरो होती थी, आपको याद होगा जो electric फील्ड हमारा जीरो होती थी वो जो ये मटेरियल है ना बीच में, जैसे हालो आपका या कोई भी सेल है जो थोड़ी सी मोटाई नहीं रहती, उसके बीच में हमारी electric फील्ड और वो सब जीरो रहेगी। लेकिन ये जो सेंटर पर चार्ज रख दिए ये तो अपना electric फील्ड प्रोड्यूस करेगा ही करेगा। तो इसी को हम थोड़ा और जूम करके बनाते हैं इसके सरफेस को। तो मैं क्या करता हूँ, इसको मैग्नीफाई करता हूँ, लेयर को खोल देता हूँ। जब इसको हम जूम करेंगे तो ये कुछ इस तरीके से दिखेगा। ये सेल है, अंदर खोखला है, ये बाहर इसके मटेरियल्स भरे हुए हैं। यहाँ पे चार्ज हमने रखा हुआ है क्यू। अब जो electric फील्ड जीरो होगी वो कहाँ पे जीरो होगी, ये इसका क्या है, मान लेते हैं थिकनेस जो हमने इसको खोला हुआ है। समझ में आया कि नहीं? थिकनेस। अरे अरे आपने नट बोल्ट वो सब टाइप के देखें, सोच लीजिए उस टाइप की ज्योमेट्री, आपने चूड़ी या कंगन पहना होगा, देखो हल्का सा मोटाई नहीं रहती, वही ये थिकनेस है, ठीक। तो इस पे जो electric फील्ड हमारा जीरो होता था वो हम क्या करते थे, गॉसियन सरफेस बनाते थे, गॉसियन सरफेस से अपने चार्ज को अंदर कवर करते थे, फिर इसके अंदर जो electric फील्ड आता था वो हमारा जीरो आता था। तो अगर यहाँ पे मैंने एक गॉसियन सरफेस लिया, तो अगर इसके अंदर हमारा electric फील्ड जीरो आनी है तो आप बताओ जब हम चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन करेंगे तो क्या हमारा होगा। अगर यहाँ पे हमारा E इक्वल टू जीरो आना है तो हमारा Q इनसाइड क्या होना चाहिए, Q इनसाइड हमारा जीरो होना ही चाहिए अगर electric फील्ड जीरो आएगी। ये सारी चीजें हमने कहाँ पे सीखा था, गॉस लॉ में सीखा था, याद है कि भूल गए? चैप्टर वन में उसी का पूरा एप्लीकेशन है। अगर electric फील्ड जीरो करना है इस सरफेस पे तो हमारा चार्ज क्या होना चाहिए, जीरो। जब हमने Q यहाँ पे रखा तो आप बताओ electric फील्ड लाइनें यहाँ से यहाँ आएंगी, देखो ऐसे निकलेंगी electric फील्ड लाइनें, लेकिन ये जो इसकी मोटाई है थिकनेस ना, उस पे जीरो होगी, न कि इसके अंदर चार्ज रखते ही electric फील्ड लाइनें यहाँ पे आ जाएंगी। समझ में आया कि नहीं? तो जब यहाँ पे हमने Q रखा, अगर इसको जीरो करना है तो अंदर वाले सरफेस पे कितना होगा, जस्ट इसके अपोजिट माइनस क्यू। और चार्ज कंजर्वेशन हमारा क्या बोलता है, न तो चार्ज क्रिएट किया जा सकता है और ना ही चार्ज हमारा डिस्ट्रॉय किया जा सकता है। तो अगर यहाँ माइनस क्यू आया है तो इसको बैलेंस करने के लिए बाहर कौन आएगा, प्लस क्यू। देखो जो हमने क्यू रखा था वही है, माइनस क्यू से प्लस क्यू हमारा कैंसिल हो जाएगा, यहाँ पे बचेगा हमारा जीरो। समझ में आया कि नहीं? जो हमने गॉस लॉ में देखा था, यहाँ मैं लिख देता हूँ, नहीं तो आप लोग भूल गए होंगे कितने लोग, याद है भूल गए। electric फील्ड इनसाइड, ये जो बातें होती थी, एक मिनट कलर चेंज कर देते हैं। electric फील्ड इनसाइड बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है, electric फील्ड इनसाइड। देखो स्टूडेंट क्या समझते हैं ना कि जो इसके अंदर है उसको जीरो कर देते हैं। इनसाइड मटेरियल के थिकनेस की बात होती है, इनसाइड कहाँ पे मटेरियल, यहाँ पे लिख देता हूं मटेरियल ऑफ कंडक्टर, इनसाइड मतलब मटेरियल ऑफ कंडक्टर, इसकी बात होती है। अगर जब चार्ज रखा हुआ है तो इनसाइड मटेरियल ऑफ कंडक्टर, अ कंडक्टर, इसका क्या होगा? अ कंडक्टर इज जीरो. जो कंडक्टर का electric फील्ड होगा वो हमारा क्या होगा? जीरो। और कब होगा? जो मटेरियल के बीच में जो हमारा चार्ज रखा हुआ है। बोलो समझ में आया कि नहीं? और किस कंडीशन में होता है? अंडर इलेक्ट्रोस्टैटिक कंडीशंस। ये सारी चीजें हम इलेक्ट्रोस्टैटिक पे डिस्कशन कर रहे हैं। बोलो ये समझ में आया कि नहीं? कुछ नहीं करना है, चार्ज की बैलेंसिंग करनी है। जो आपने ऐड कर रहे हो वही हमारा होना चाहिए, चाहे ओवरऑल इफेक्ट पे कोई भी अंतर ना आए। और होता क्यों है? एक गॉस लॉ से हम देखो यहाँ एक गॉसियन सरफेस बनाए, गॉसियन सरफेस से हमारा एक चार्ज देखो क्यू, और यहाँ पर अगर हमने माइनस क्यू दिया अंदर आ गए। अगर हमारा electric फील्ड जीरो होना है तो मतलब चार्ज हमारा जीरो होना चाहिए इस सरफेस पे। चार्ज हमारा जीरो होगा मतलब इन दोनों का जब हम सम लेंगे, यही होता था ना, plus K Q by R square minus K Q by R square electric field, तो हमारी electric फील्ड जीरो होगी। उसके लिए हमारे इसके इन साइड के चार्ज क्या होने चाहिए? जीरो। इसलिए हमने मटेरियल के अंदर गॉसियन सरफेस लिया है, हमारी मर्जी गॉसियन हम कहाँ पे लेंगे। समझ में आया कि नहीं? आई होप आपको ये समझ में आ गया होगा। सिंपल सा यार, अगर यहाँ रखा है चार्ज को बैलेंस करना, अगर प्लस क्यू रखे हो इसको बैलेंस करने माइनस क्यू आएगा। जब अंदर वाले सरफेस पे माइनस क्यू दिए, बाहर वाले पे कोई इफेक्ट नहीं आना चाहिए। उसको बैलेंस करने के लिए बाहर कौन आएगा? प्लस क्यू देना होगा, ताकि हमारा चार्ज कंजर्वेशन का कॉन्सेप्ट वायलेट ना हो। यही इसका लॉ है और कुछ नहीं है। एग्जाम्पल करते हैं, आपकी अंडरस्टैंडिंग और अच्छे से क्लियर होगी। ठीक, चलो एग्जाम्पल लेते हैं, एक एक करके समझते हैं। अभी मैं क्या करता हूँ, एक अपना कंडक्टर ले लेते हैं। यहाँ पे चार्ज क्यू रख रहा हूँ, यहाँ पे चार्ज टू क्यू। आप बोलिए कितना चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन होगा, चार्ज डिस्ट्रीब्यूटेड। बोलो, वीडियो को पॉज करिए और सोचिए कि इसके इनर और आउटर सरफेस पे बात हो रही है। एक कंडक्टर है, उसके सेंटर पर हमने चार्ज क्यू रखा है। आपसे पूछ रहा है कि इस कंडक्टर के इनर और आउटर सरफेस पे कितना चार्ज आएगा। चलो इसको हम यहाँ पे फिर से बनाते हैं जूम करके, वही कलर दे दे, नहीं बहुत लोग कमेंट करेंगे कि सर आपने तो गोला ही बदल दिया। ये हमारा वही कंडक्टर है। ठीक, इसको हम थोड़ा जूम करके इसकी थिकनेस को यहाँ पे दिखाते हैं। ये है इसकी थिकनेस। यहाँ पे हमने चार्ज कितना दिया हुआ है, क्यू। बाहर पे कितना रखा हुआ है, टू क्यू। ये इसका थिकनेस है। अब हम क्या करेंगे, अपने कॉन्सेप्ट से हम एक गॉसियन सरफेस ले लेते हैं। गॉसियन सरफेस इस मटेरियल के अंदर ले लेंगे और मटेरियल के अंदर हमारा electric फील्ड कितना होगा, जीरो। तो हमारे दोनों चार्ज इसके अंदर आ गए हैं। गॉसियन लॉ, गॉस लॉ अपना केवल अंदर के चार्ज के बारे में डिस्कस करता है, बाहर से उसको कुछ भी लेना देना नहीं है। तो अगर इसको जीरो करना है Electric Field को, तो यहाँ क्यू है, तो इसके यहाँ पे बैलेंस करने के लिए कौन आएगा, यहाँ पे बैलेंस करने हमारा आएगा माइनस क्यू, ताकि चार्ज हमारा जीरो हो जाए। अब जब इनर सरफेस पे माइनस क्यू आया है तो बाहर पे क्या देंगे हम, प्लस क्यू देंगे। तो जो हमारा टोटल बाहर की सरफेस पे निकल के आएगा टू क्यू पहले से था, अभी प्लस क्यू और आ गया है, ये हमारा निकल के आएगा थ्री क्यू। बोलो कुछ समझ में आया कि नहीं? क्यों किया? क्योंकि ये गॉसियन सरफेस है और गॉसियन सरफेस हमारा बोलता है कि हमारा कंडक्टर के अंदर जो सेल होते हैं, आप जाके देखना स्फीयर का, वहां पे डिटेल में आपको समझाए थे कि इसके अंदर Electric Field जीरो आनी चाहिए और Electric Field के लिए हम ओनली अंदर के चार्ज की बात करते हैं। अगर हम सेंटर पर क्यू रखे हैं तो उसको हमारा कैंसिल आउट करने के लिए यहाँ माइनस क्यू देना होगा, और जब यहाँ माइनस क्यू दिए तो बाहर वाले सरफेस पे प्लस क्यू देंगे, और टू क्यू पहले से मौजूद था, कितना हो गया थ्री क्यू। बोलो समझ में आया कि नहीं? चलो एक और क्वेश्चन लेते हैं, इसके बाद और अच्छे अच्छे क्वेश्चन करेंगे, आपकी अंडरस्टैंडिंग एकदम अच्छे से क्लियर हो जाए। टेंशन ना लो, मैं आपको इस लेवल का ट्रेंड कर दूंगा ना, एक भी क्वेश्चन आए आप तुरंत इसको कर दोगे। फिर से हम दो सेल ले लेते हैं, एक मिनट, थोड़ा अच्छा सा डायग्राम बनाने की कोशिश करते हैं। हमारे ये दो कंसेंट्रिक स्फीयर हैं, इसके सेंटर पर हमने चार्ज रख दिया है क्यू। अगर ये ना होता तो हमारा कोई भी अंतर नहीं आ रहा था, एकदम बाहर पर रख दिया है थ्री क्यू, और यहाँ पे इसको क्या रख देता हूँ, चलो माइनस टू क्यू रख देता हूँ। आपको बताना है, क्या बताना है, इनके सरफेस पर चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन बताना है कितना आएगा। चलिए वीडियो को पॉज करिए और खुद से ट्राई कीजिए। देखो यार, अगर आप ट्राई नहीं करोगे तो एग्जाम में भी आपको यही हाल होने वाला है, इसलिए अभी टाइम है, प्रैक्टिस कर रहे हो, क्वेश्चन अटेंड करना अभी से चालू कर दो। और यार अगर यहाँ तक आपने वीडियो देखा है, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। आप देखिए कितना अच्छे अच्छे कॉन्सेप्ट मैं आपको डेवलप कर रहा हूँ। आप जाके देखना इंडिया की जो टॉप कोचिंग है ना, वहाँ भी इस लेवल के ही कॉन्सेप्ट मिलते हैं, इवन इससे कम ही पढ़ाए जाते हैं टाइम बाउंडेड के कारण, लेकिन ये ऑनलाइन क्लासेस है इसलिए मैं हर टॉपिक को एकदम डिटेल में कवर करता हूँ। इसके अलावा अभी आपकी क्वेश्चन प्रैक्टिस की सीरीज आएगी जहाँ पे हर दिन क्वेश्चन प्रैक्टिस होगा। तो अगर फिजिक्स आप हमारे चैनल से स्टडी कर रहे हो, आप हंड्रेड परसेंट देखिए फिजिक्स में आपका कहीं भी कुछ भी डाउट नहीं आएगा, ये मेरी आपसे वादा है। आपका सारा क्वेश्चन फिजिक्स में हो जाएगा, बस जितना मैं आपको सिखा रहा हूं उतना सीखते जाइए। चलो चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन शुरू करते हैं।
जो पहले था उसको हम लिख लेते हैं। यहाँ पे हमारा पहले से बैठे हुए हैं माइनस टू, कोई नहीं बैठा देते हैं। यहाँ पे बैठे हुए हैं थ्री क्यू। अब जैसे ही हमने यहाँ पे क्यू रखा, यहाँ अगर हम इसके अंदर यहाँ ऐसे गॉसियन सरफेस बनाएंगे तो इसको कैंसिल करने कौन आएगा, ये जो पहले वाले का बनाएंगे, अगर ये प्लस क्यू है तो इसके अपोजिट यहाँ आएगा माइनस क्यू। अगर यहाँ माइनस क्यू आया है तो इसको बैलेंस करने यहाँ पे कौन आएगा, प्लस क्यू इस सरफेस पे, तो यहाँ पे हमारा लगाना पड़ेगा plus Q, minus Q plus Q मिल के हमारा कितना आ गया है, माइनस क्यू। अब देखो बी के सरफेस पे क्या बचा, अगर ए सरफेस का गोला है आउटर सरफेस पे, अगर इसको मैं ए नाम दे दूं, इसको बी, तो जो ए का इनर था, ए का जो इन साइड था, इन साइड है हमारा, देखो इन साइड है माइनस क्यू आया अभी, और जो ए का आउटसाइड है उस पर कितना आया है, आउटसाइड पे देखो माइनस टू क्यू पहले से था और माइनस क्यू को कंपनसेट करने प्लस क्यू आएगा, तो ए वैल्यू हमारे निकल के आई है माइनस क्यू। अब जब यहाँ पे माइनस क्यू आया तो आप मुझे बताओ इसके सरफेस पे कौन आएगा, बी के इनर सरफेस पे, बी के अगर यहाँ पे माइनस क्यू है तो बी के इनर सरफेस पे क्या आएगा, इसको कंपनसेट करने यहाँ भाई साहब हमारे जनरेट होंगे प्लस क्यू, बोलेंगे तुम माइनस क्यू हो तुमको हम काटेंगे प्लस क्यू, बोलेगा कोई नहीं, अंदर वाला बोलेगा तुमने काटा है तो हम बाहर तुमको कैंसिल कर देंगे, तो यहाँ पे आ जाएगा माइनस क्यू। तो जो ओवरऑल आएगा बी पे, बी के इनसाइड, इनसाइड हमारा कितना आया है प्लस क्यू, तो बाहर कितना आएगा थ्री क्यू, एक माइनस हो जाएगा क्यू, तो ये बाहर हमारा निकल के आएगा टू क्यू, ये वैल्यू निकल के आएगी टू क्यू। बोलो समझ में आया कि नहीं, चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन कैसे देना है, सेंटर से चलना है, अपोजिट लेते चले जाना है, जो इसके अंदर आया बाहर उतना सब्ट्रैक्ट कर देना है, अगर ऐड कर रहे हो तो वहां से घटा देना है। आई होप आपको ये क्लियर हो गया होगा। अगर कहीं भी कुछ भी डाउट है वीडियो को पॉज करिए, एक बार फिर से देखिए, सारा डाउट क्लियर हो जाएगा। चलो इस पे एक अच्छा सा क्वेश्चन लेते हैं, आपकी सारी क्लियरिटी खत्म हो जाएगी, जितनी भी डाउट है सारा डाउट खत्म हो जाएगा। क्या करते हैं, हम तीन स्पेयर लेते हैं, जो हम earthing वाला देख रहे थे ना उसी को फिर से लेते हैं, थोड़ा नीचे बनाता हूँ और इसको अच्छे से देखिएगा, इसमें सारा कॉन्सेप्ट आपका आ जाएगा जो आज के सेशन में हमने डिस्कस किया है। इसका रेडियस हम ले लें आर, हमारे ऊपर है रेडियस आर ले लेते हैं, चार्ज क्यू ले लेते हैं, ये सरफेस है हमारा ए, इसके बाहर एक और गोला, गोले के बाहर गोला बोलता है ना, यहाँ पे इसका रेडियस हम कितना दे दें, वहां जो दिए थे वही क्वेश्चन को उठाते हैं टू आर। इसके सरफेस पे मैं चार्ज कितना दे दूं, चलो इसके सरफेस पे मैं चार्ज कुछ नहीं देता, इसको मैं earthing करने वाला हूँ। ये हमारा सरफेस है बी। एक और लेते हैं बाहर का।
तीन कंसेंट्रिक स्फीयर हमने ले लिया है। कंसेंट्रिक मतलब सबका सेंटर सेम ही होगा। इसकी रेडियस ले लेते हैं थ्री are और इस पे हम कितना चार्ज दे दें, कुछ भी यार, सी है, इस पे चार्ज दे देते हैं टू क्यू। और हमने क्या किया कि बी को जो था हमारा बी सरफेस को अर्थ कर देते हैं। देखो इसमें सब कवर होगा, आपका सरफेस वाला भी कॉन्सेप्ट, इसलिए ऐसे एक दो क्वालिटी क्वेश्चन करने चाहिए रिवीजन के समय। जो आपका बताओ आपको थ्योरी रट के क्या फायदा, एग्जाम में क्वेश्चन आएगा आपको कॉन्सेप्ट पता रहेगा, इसको तुरंत लिख दोगे। तो यहाँ पे आपको ये बोल रहा है कि जब हम बी को अर्थ कर देंगे तो हमें चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन बताना है हर गोले के इनर और आउटर सरफेस पे। वीडियो को पॉज करिए और शुरू हो जाइए, तब तक मैं यहाँ पे क्वेश्चन लिख दे रहा हूँ। देखो यार, अगर आप सीरियस हो तो क्वेश्चन बनाइए, गलत होगा सही होगा उसका वो अलग बात है, पहले अटेंड करिए। थ्री कंसेंट्रिक कंडक्टिंग सेल्स, ये सब सारा हम स्पेयर बोल रहे हैं, हमारा सेल्स है, आप मत सोचना कि स्पेयर सेल है, खोखला कंडक्टिंग सेल्स। आज सारी बातें सेल्स पे हुई है, अगर मैं कहीं स्पेयर हूं तो उसको भूल जाना, वो हॉलो स्पेयर है, ठीक है। सेल्स, सेल्स बी, एक मिनट पेन फंस रही है। Shells B is earth, B को हमने अर्थ कर दिया। आपको क्या करना है, सो चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन, तो चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन हर सरफेस पे बताना है। तो charge distribution on surface of each shell, हम सब पे ले लेते हैं तो हमारा अंडरस्टैंडिंग क्लियर हो जाएगी। सरफेस ऑफ ईच सेल हो गया क्वेश्चन। आई होप आपने ट्राई कर दिया होगा। अगर आपसे सॉल्व हुआ तो बहुत ही अच्छी बात, नहीं हुआ तो मैं कर रहा हूं और देखिए कि कहाँ पे आपसे गलती हुई। तो यार हमें तो ये समझ में आया, जैसे ही हमें चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन बोला, सबसे पहले इनिशियल में क्या दिया हुआ था वो तो हमें पता होना चाहिए। हमें ए के सरफेस पे दिया है, सी पे दिया है, पता चल गया। लेकिन बी को इसने अर्थ किया है तो सबसे पहले हमें बी के सरफेस पे कितना चार्ज था उसको फाइंड आउट करना पड़ेगा। जब एक बार वो फाइंड आउट हो जाएगा फिर हम वही कॉन्सेप्ट लगा के चार्ज डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे। तो चलो शुरू करते हैं इसका कैलकुलेशन। सबसे पहले हम क्या करेंगे, बी के सरफेस पे चार्ज निकालेंगे। अगर बी को हमने ग्राउंड किया है, earthing या ग्राउंडिंग दोनों बोलते हैं, तो बी का potential क्या होगा, हमारा जो भी बी का potential आएगा। क्वेश्चन को सॉल्व करना शुरू करते हैं। जब अर्थ किए तो बी का potential क्या होगा, जीरो। अब बी के सरफेस पे यहाँ पे हम potential लिखते हैं, किसके, ए बी और सी तीनों के कारण। अब डायरेक्ट लिखूं कि आपको पता है, तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ वी बी के सरफेस पे हमें potential लिखना है, V B due to A, भी बी पे आएगा किसके कारण? ए के। फिर हमारा भी बी पे आएगा किसके कारण? बी के कारण। फिर हमारा आएगा भी बी पे किसके कारण? सी के। ए के लिए बी क्या है? आउटसाइड। बी क्या है? खुद के लिए सरफेस। और सी के लिए बी क्या है? इनसाइड। बोलो ये समझ में आया कि नहीं? I hope आपको ये समझ में आ गया होगा। अगर कहीं भी कुछ भी डाउट है वीडियो को पॉज करिए, एक बार फिर से देखिए, सारा डाउट क्लियर हो जाएगा। तो चलो यहाँ पे हम इस वैल्यू को पुट करते हैं और देखते हैं कि क्या हमारा निकल के आएगा। तो मान लेते हैं जो हमारा चार्ज है, let, let charge on B is Q dash, B is Q dash. जब हमारा बी पे क्यू डैश हमने मान लिया तो बी पे हमारा क्या आएगा? जीरो इक्वल टू ए के लिए क्या है? इनसाइड, तो ये हमारा ए पे चार्ज है K Q by two R plus B पे हमने कितना माना है? क्यू डैश, वो सरफेस पे है, फटाफट कर रहे हैं K Q dash by two R plus C के लिए क्या है? इनसाइड, जो सी के सरफेस पे होगा वही यहाँ पे होगा, के टू क्यू यही होगा ना, डिवाइडेड बाई थ्री आर। अब इसके इक्वल टू जीरो है, देखो यहाँ के बाई आर सब में क्या हो जाएगा? जीरो। अगर के बाई आर हम कॉमन निकालेंगे वो हमारा जीरो आ जाएगा, क्या बचेगा? Q by two plus Q dash by two, यही बचेगा कि नहीं, plus two Q by three. देखो यहाँ पे जो था के बाई आर हमने कॉमन लेके जीरो था तो हमारा कैंसिल हो गया। यहाँ पे जब हम इसको अरेंज करेंगे एलसीएम लेके तो हमारा क्या आएगा? Q dash by two equal to, ये सारी वैल्यू उधर जाएंगी, क्या हो जाएंगी? Minus, minus two Q by three minus Q by two. जब इसको हम सॉल्व करेंगे तो क्यू डैश की वैल्यू हमारी निकल के आएगी minus seven Q by three. देखो हमने बी पे चार्ज कितना आसानी से निकाल लिया। बी पे हमारा कितना चार्ज आया है? Minus seven Q by three. अब हमको क्या बनाना है? चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन। यहाँ पे बनाए, चलो यहाँ पे बनाते हैं। अब अपना चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन सबके सरफेस पे मिल गया है। ये है हमारा ए, ठीक, इसके सेंटर, यहाँ सेंटर पर एक चार्ज रखा हुआ है, इसके बाद आपसे पूछ रहा हूँ ना। चलो यहाँ पे है हमारा क्या है? ए, इसके सरफेस पे चार्ज हमारे कितने हैं पहले से? क्यू। अब हम बी को कौन सा कलर दिए थे, वही वही कलर देते हैं। बी को हमने दिया था यहाँ पे बी। अब बी के सरफेस पे हमारा चार्ज कितना आया है? Minus seven Q by three हमने जो अभी निकाला है सब इनिशियल में, और बाहर हमने रेड कलर दिया था, बाहर हमारा चार्ज कितना आया था? सी पे हमारा चार्ज आया है कितना? सी पे हमारा चार्ज है पहले से टू क्यू। अब चलो इसका डिस्ट्रीब्यूशन करना चालू करते हैं, स्टार्टिंग से शुरू करते हैं ए पे। अगर बताओ यहाँ पे क्यू है, इसके सरफेस पे यहाँ पे क्यू है, तो इस सरफेस पे इसको बैलेंस करने कौन आएगा? Minus Q. और यहाँ पे जब आपने माइनस क्यू दिया तो यहाँ पे बी के लिए, अगर ये बी पे जो है बी पे इन साइड तो है, इनको आई लिख रहे हैं और आउटसाइड को आउ ओ। इन साइड पे कितना आया है, माइनस क्यू, तो आउटसाइड पे हमारा क्या आ जाएगा, minus seven Q by three plus बाहर जाएगा प्लस क्यू होगा उसको बैलेंस करने के लिए, तो थ्री क्यू और ए निकल के आएगा minus four Q by three. तो जो हमारा ये फाइनल निकल के आएगा, कितना निकल के आएगा, minus four Q by three. अब देखो जब यार इसके अंदर minus four Q by three आया तो ये सी के लिए क्या बनेगा, सी के लिए इन साइड बनेगा, इधर माइनस है तो यहाँ पे क्या बनेगा, plus four Q by three. अगर यहाँ फोर क्यू बाई थ्री है तो बाहर सरफेस पे जस्ट उतना माइनस करना होगा, कितना, minus four Q by three. और सी पे हमारा देखो पहले से ही कितना है, सी के इन साइड अगर हमारा ये सी है, ये इन साइड की बात कर रहे हैं, plus four Q by three है, तो आउटसाइड पे हमारा कितना आएगा, टू क्यू तो पहले से था, minus four Q by three. यहाँ से तीन दूना छः में से चार गए तो ये निकल के आएगा टू क्यू बाई थ्री, जो हमारा फाइनल आंसर आया सी पे। आई होप आपको ये समझ में आ गया होगा चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन हम कैसे करते हैं कंसेंट्रिक सेल पे। तो ये रहा आज का सेशन। एग्जाम में अगर कभी भी कुछ भी आपसे पूछे, कॉन्सेप्ट याद रखना, सारा क्वेश्चन आप कर दोगे। तो चलिए इसी के साथ आज का सेशन यहाँ पे समाप्त करते हैं। कमेंट करके जरूर बताना वीडियो आपको कैसा लगा, क्योंकि जब तक आप लोग फीडबैक नहीं दोगे मुझको नहीं पता चलेगा कि <laughs> आपको क्या समझ में आ रहा है क्या नहीं। बस कॉन्सेप्ट याद रखना, अगर कोई potential आपको ग्राउंड कर रहा है जीरो होगा, और कुछ चार्ज का सिंपल सा कैलकुलेशन है और कुछ भी नहीं है। तो चलिए इसी के साथ आज का सेशन समाप्त करते हैं। मिलते हैं अगले सेशन में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन प्रैक्टिस करें, रिवाइज करें, हमारे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, सब्सक्राइब करें व लाइक करें। Thank you.